Hello dear students, welcome to my channel. आज के वीडियो में बेटा मैं आपको Class10 का स्टूडेंट असेसमेंट टेस्ट यानी SAT 1 हुआ अगस्त में है, लेकिन ये ड्यू जुलाई में था, तो JULY 2024 में जो आपका सेट हुआ है इसका मैं आज वाले सेट का Solution आपको करवाने जा रही हूँ। इस तरह का सैम्पल पेपर मैं आपको पहले ही दे चुकी थी, मैंने आपको बता दिया था कि बेटा 40 मार्क्स का आपका पेपर होगा, वन एंड हाफ आवर का होगा, और वही इंस्ट्रक्शन से 11 क्वेश्चन एक एक नंबर के हैं और 3 क्वेश्चन दो दो नंबर के, 3 तीन तीन नंबर के, 2 क्वेश्चन 5 नंबर के हैं और 1 क्वेश्चन 4 नंबर का जो कि केस स्टडी है। तो सबसे पहले हम सेक्शन ए यानी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस के Solution देखते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या अपरिमेय नहीं है। Which of the following is not an irrational number, यानी इरेशनल नहीं है। रूट टू इरेशनल है, रूट फाइव इरेशनल है, रूट एट भी इरेशनल है, बच जाता है ये वाला नंबर। तो थ्री प्लस रूट सिक्सटीन कितना होगा, फोर सेवन, यानी ये नंबर रैशनल है, इरेशनल नहीं है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आ जाइए क्वेश्चन नंबर 2 पर। इस द्विघात बहुपद x square minus four x plus एक के शून्यकों का योगफल, सम ऑफ द जीरोज। अब इसके जीरोज मत निकालने लग जाना, आप इसको कंपेयर करो a x square plus b x plus c से इसको। तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यानी ए की वैल्यू 1 हो जाएगी, बी की वैल्यू माइनस फोर हो जाएगी और सी की वैल्यू 1। अगर अल्फा बीटा इसके रूट्स हैं तो सम ऑफ द जीरोज होता है माइनस बी बाय ए। तो बी की देखो माइनस बी की वैल्यू माइनस चार बाय वन यानी कि फोर बाय वन, यानी सम ऑफ द जीरोज 4 आ जाएगा और ये आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। आगे चलते हैं, अब सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 3। रैखिक समीकरण के युग्म का कैसा हल होगा। अगर आपने मेरा सैंपल पेपर देखा हो तो फर्स्ट क्वेश्चन जैसा क्वेश्चन मैंने आपको दिया था, ये वाला मैंने लॉन्ग में दिया था, तो वहाँ से आपका ये क्वेश्चन आ जाता है और इस तरह का भी मैंने आपको दिया था। देखो सैंपल पेपर आपको एक आइडिया देता है और लगभग वैसा ही पेपर ये आपको मिल गया है। तो मैं बात कर रही थी बेटा थर्ड क्वेश्चन की। जब थर्ड क्वेश्चन में हमें बताना है कि Solution यूनिक है, द्वितीय है या इनफाइनाइट है, अनेक हल है या कोई हल नहीं है, तो हमें क्या करना होगा। सबसे पहले तो दोनों इक्वेशंस को मैं यहाँ राइट कर देती हूँ और फिर मैं a one by a two plus b one by b two और c one by c two. देखो a one by a two है ना, a one by a two हो गया two by five, b one by b two, ध्यान देना b one by b two हो गया फोर बाय टेन, दो दूनी चार, दो पाँच दस, और c one by c two हो गया minus eight by minus twenty, चार दूनी आठ और चार पाँच बीस। तीनों के तीनों आपके इक्वल आ गए हैं, ध्यान दे लो, a one by a two, b one by b two और c one by c two. जब तीनों रेशो इक्वल हों तो लाइन को इंसिडेंट होती हैं, यानी कि संपाती होती हैं, और इस तरह के समीकरण के अनंत हल होते हैं, इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस होते हैं। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर पे आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है? Which of the following can not be the probability of an event. तो वन हो सकता है, क्योंकि हमारी जो प्रोबेबिलिटी है वो जीरो या जीरो से बड़ी और एक से छोटी होनी चाहिए। पंद्रह परसेंट का मतलब पंद्रह बटे सौ, ये भी एक से छोटा है। ये जो है बी ऑप्शन, ये नेगेटिव है, तो ये प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती। क्वेश्चन नंबर फाइव पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो भाई जल्दी से। प्रथम पांच प्राकृत संख्याओं का माध्य होगा। सेम क्वेश्चन मैंने माध्यक दे दिया था, लेकिन उसके सॉल्यूशन में मैंने शायद आपको माध्य भी समझाया था, ठीक है। तो माध्य पहली पांच, the mean of first five natural numbers, मैं बोल रही हूँ ना, मैंने माध्य ही देना था लेकिन वो मीडियन लिखा गया था। तो वन टू थ्री फोर फाइव का माध्य का मतलब इन पांचों को जोड़कर, इन पांचों को जोड़कर पाँच से भाग कर दो, तीन और तीन छः और चार दस और पाँच पंद्रह बटे पाँच यानी तीन आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। आ जाओ सिक्स्थ पे। इस द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति, the nature of roots of this quadratic equation. देखो बेटा ये आपकी आ, समीकरण नहीं बना रखा, इसने पॉलिनोमियल दे रखा, तो इसको पहले तो इक्वल टू जीरो करेंगे। अब इसका कंपैरिजन मैं कर देती हूँ a x square plus b x plus c is equal to zero से, और अब मैं ए बी और सी फाइंड करती हूँ। एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन ए है, एक्स का कोफिशिएंट बी होता है और कांस्टेंट टर्म माइनस वन है। अब इनके जो रूट्स होते हैं वो किस बात पर डिपेंड करते हैं, वो डिस्क्रिमिनेंट पर, विविक्तर पर, डी पर डिपेंड करते हैं। तो डी की वैल्यू निकाल लो, b square minus four a c, one square four into one into minus one, ये माइनस वन है, तो one minus minus plus four five आ गया जो कि पॉजिटिव आ गया। इसका जो डिस्क्रिमिनेंट है वो पॉजिटिव आ गया, ध्यान से देख लेना। जब डिस्क्रिमिनेंट पॉजिटिव है तो दोनों रूट्स वास्तविक और असमान यानी रियल और अनइक्वल होते हैं, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए होना था। क्लियर है? सेवन्थ पे आ जाओ, बिल्कुल उसी टाइप का दूसरा क्वेश्चन दे दिया। इस द्विघात समीकरण का विविक्तर बताओ। अब बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन अभी मैं आपको करवा चुकी हूँ, तो यहाँ से ए बी सी छांट लेते हैं। ए वन हो गया, बी माइनस फाइव हो गया और सी सिक्स हो गया। तो डिस्क्रिमिनेंट अभी अभी निकाला है, b square minus four a c, b का मतलब माइनस फाइव का स्क्वायर, फोर ए का मतलब वन और सिक्स, ये हो गया बच्चे ट्वेंटी फाइव और छः चौक चौबीस, पच्चीस में से चौबीस को माइनस करोगे तो एक आ जाएगा, तो ऑप्शन में आप वन भर दीजिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट।
किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग एक होता है। The sum of probabilities of all elementary events of an experiment. मान लो मैंने कॉइन को टॉस कर दिया, सिक्के को उछालूंगी तो हेड आएगा या टेल आएगा। अब हेड की प्रोबेबिलिटी वन बाय टू होती है, टेल की भी वन बाय टू होती है, दोनों को जोड़ोगे तो वन आ जाएगा। अब आगे आ जाओ क्वेश्चन नंबर नाइन। ऐसा क्वेश्चन भी मैंने दे रखा था, मैंने बीस से तीस का वर्ग चिन्ह पूछा था, इसने तीस से चालीस का वर्ग चिन्ह पूछ लिया है। Question number nine, class mark of the interval thirty to forty. तो आपने क्या करना था, thirty plus forty by two, seventy by two यानी थर्टी फाइव आ जाना था। क्वेश्चन नंबर टेन, दो सौ सत्तर को अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त कीजिए। Express two seventy as the product of prime factors. तो कर दो भाई टू सेवेंटी के प्राइम फैक्टराइजेशन। सबसे पहले टू पे चलो, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, पाँच और तीन आठ, एक तीन पे जाएगा, थ्री फोर जा थ्री फाइव जा, फिर थ्री पे जाएगा, फिर थ्री पे जाएगा और फाइव वन जा फाइव, तो टू सेवेंटी बन गया two into three into three into three into five, यानी टू इंटू थ्री की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर वन, टू की पावर वन लगा दो, ये प्राइम फैक्टराइजेशन हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर इलेवन है, अरे इसी पे करना है, केस स्टडी, उसको और देखते हैं जल्दी से। केस स्टडी मैंने बोल दिया तो ऑप्शंस आपको साथ में मिलेंगे। ए ऑप्शन है वाई स्क्वायर माइनस पाँच एक द्विघात बहुपद है। अगर मैं इंग्लिश में भी साथ के साथ आपको दिखाऊं तो ये क्या कह रहा है ए के अंदर कि y square minus five is a quadratic polynomial, ये बिल्कुल ट्रू है, आ, यानी कि ये आ, सत्य है पहले वाला, ठीक है। अब ये कहता है कि तर्क रीजन क्या दे रहा है, दो घात वाले बहुपद को द्विघात बहुपद कहते हैं, ये भी बिल्कुल सत्य है। अगर ए और आर दोनों सही हैं और आर की वजह से अभिकथन सही है, यानी कि आर रीजन जो अभिकथन की सही व्याख्या कर रहा है, तो ऑप्शन ए आता है। अब हमने इसी बात का तो प्रयोग किया है कि भाई इसकी घात दो है इसीलिए ये द्विघात बहुपद है और दो घात वाले को द्विघात कहते हैं, तो ये ए हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इंग्लिश मीडियम में मैं बता देती हूँ रीजन क्या देना है, a polynomial of degree two is called a quadratic polynomial, जो कि बिल्कुल ट्रू है। असर्शन और रीजन दोनों ट्रू हैं, reason is the correct explanation of assertion, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ये था आपका सेक्शन ए। अब सॉल्व करते हैं सेक्शन बी। अब हम सॉल्व करेंगे बेटा section B, very short answer type question, दो नंबर में। देखो मैं आपको बता दूं कि जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको दिए हैं लगभग मतलब पैटर्न मैच कर रहा है। मैंने भी असर्शन रीजन वाला जो क्वेश्चन है वो चैप्टर फोर में से दिया था, यहाँ भी चैप्टर फोर में आ रहा है। ये इस टाइप का क्वेश्चन ये नहीं दिया था, लेकिन बिल्कुल इसी टाइप का क्वेश्चन जहाँ ये स्टेटमेंट चेंज थी मैंने थ्री मार्क्स में दिया था और यहाँ पर टू मार्क्स में आया हुआ है। और, और भी आप बाकी के क्वेश्चंस देखेंगे तो लगभग मैंने कई कई क्वेश्चन मेरे बताए हुए और उसी टाइप के क्वेश्चंस आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। तो इसी तरह के आगे भी सैंपल पेपर पाने के लिए चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें इस चैनल के लिंक को, ताकि आगे भी जब आपके HALF YEARLY EXAMS हो या आपके प्री बोर्ड एग्ज़ाम हो तो आपको इसी तरह से हेल्प मिलती रहे। आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, द्विघात बहुपद three x square minus x minus four के शून्य ज्ञात करें और शून्यक और गुणांकों के बीच संबंध की सत्यता की जांच करें। सबसे पहले तो इसके जीरोज निकालने हैं, तो थोड़ा सा शॉर्ट में ले लेते हैं क्योंकि पेपर बहुत लंबा हो जाएगा। Three x square minus x minus four is equal to zero, चार तीन बारह और बीच में एक आ रहा है, यानी गुणा मल्टीप्लाई करें तो बारह आए और प्लस माइनस करें तो वन आए, तो माइनस का फोर और प्लस का थ्री, तो ये बन जाएगा three x square minus four x plus three x और minus four is equal to zero. इन दोनों में से हम एक्स कॉमन ले लेंगे तो ये बनेगा थ्री एक्स माइनस फोर और इन दोनों में से वन कॉमन ले लेंगे तो भी बनेगा थ्री एक्स माइनस फोर। अब ब्रैकेट में थ्री एक्स माइनस फोर है तो कॉमन ले लो, तो पहली टर्म एक्स बचेगी, यहाँ से प्लस का वन is equal to zero, दोनों को इक्वल टू जीरो करेंगे तो दो हमारे जीरोज आ जाएंगे। यहाँ से x की वैल्यू आएगी फोर बाई थ्री और यहाँ से x की वैल्यू आएगी माइनस वन। पहले रूट को हम अल्फ़ा कहते हैं जो कि फोर बाई थ्री है, दूसरे रूट को बीटा कहते हैं जो कि माइनस वन है। अब इसके कोफिशिएंट्स निकाल लो, है ना। कोफिशिएंट्स निकालने के लिए आप इसका कंपैरिजन करोगे a x square plus b x plus c से। ए की वैल्यू तीन है, बी की वैल्यू माइनस वन है, सी की वैल्यू माइनस फोर है। कंपैरिजन कर लिया। अब हमें रिलेशन बनाना है। रिलेशन क्या होता है? Alpha plus beta is equal to minus b by a. Alpha की जगह फोर बाई थ्री, बीटा की जगह माइनस वन, तो plus minus minus, right side में माइनस, बी की जगह माइनस वन बाई ए। तीन एलसीएम लोगे तो four minus three is equal to one by three, तो बेटा one by three is equal to one by three आ जाएगा। एक रिलेशन तो वेरीफाई हो गया। और दूसरा रिलेशन क्या है? दूसरा रिलेशन होता है alpha beta is equal to c by a. ये क्वेश्चन वैसे थ्री मार्क्स का बनता था, लंबा है ये क्वेश्चन, इसीलिए मैंने थ्री मार्क्स में दिया था। तो four by three into minus one और सी की जगह रख दिया minus four by three, check कर लो, minus four by three is equal to minus four by three, hence verified, यानी कि सत्यापित हो जाता है। तो ये रिलेशन हो गया रूट्स एंड कोफिशिएंट्स के बीच में। ठीक है, कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे telegram पर भी कांटेक्ट कर सकते हो। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अब सॉल्व करेंगे बेटा क्वेश्चन नंबर थर्टीन।
निम्न निम्नलिखित रैखिक समीकरण युग्म को हल कीजिए। मैंने भी ऐसा ही एक इक्वेशन आपको दी थी सॉल्व करने के लिए। पहली इक्वेशन है x minus y is equal to three, ये वाली। दूसरी इक्वेशन है x by three plus y by two is equal to six. मैं एलसीएम लेकर इसको पहले करवाऊंगी। थ्री टू जा six two x, two three जा six, three y is equal to six. अब हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, सिक्स को उधर ले जाएंगे तो two x plus three y is equal to thirty six. ये अपनी फर्स्ट इक्वेशन, ये अपनी सेकंड इक्वेशन। अब हम इसको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं कि फर्स्ट इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। समीकरण नंबर एक को तीन से गुणा करने पर multiplying first equation by three, तो ये हो गया three x minus three y is equal to three. ये जो इक्वेशन थ्री नहीं nine, three x minus three y is equal to nine, ये इक्वेशन हमारी बन गई। और ये इक्वेशन ऑलरेडी है, इसको इसके नीचे लिख दो, two x plus three y is equal to thirty six. Elimination method लगा रहे हैं, दोनों में y का कोफिशिएंट सेम है, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो दोनों को ऐड कर देंगे, यानी कि जोड़ने पर तो तीन वाई से तीन वाई कट गया, तीन एक्स और दो एक्स हो गया पाँच एक्स, छत्तीस और नौ हो गया पैंतालीस, दोनों तरफ फाइव से डिवाइड करोगे तो forty five by five, five nine जा फोर्टी फाइव। एक्स की वैल्यू नाइन आ गई। एक्स की वैल्यू को इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दो। इक्वेशन नंबर वन है x minus y is equal to three, यहाँ नाइन पुट करो तो nine minus y is equal to three, तीन को इधर ले आओ, nine minus three is equal to y, नौ में से तीन गया छः, तो y की वैल्यू छः आ जाएगी और x की वैल्यू नौ आ जाएगी। आप चाहो तो इसको अपना इक्वेशन में पुट करके चेक भी कर सकते हो। ठीक है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। फोर्टीन्थ पर चलते हैं। आ, इस टाइप का क्वेश्चन भी मैंने अपने सैंपल पेपर में डाला था कि के के किस मान के लिए इस समीकरण के मूल बराबर होंगे। तो किसी भी द्विघात समीकरण के मूल बराबर होते हैं अगर डिस्क्रिमिनेंट जीरो हो, यानी b square minus four a c zero हो। अब इसके अंदर ए की वैल्यू दो है, बी की वैल्यू के है और सी की वैल्यू थ्री है, तो इसमें पुट कर दो, बी की जगह पुट कर दो के स्क्वायर फोर, ए की जगह दो into three is equal to zero, चार दूनी आठ तिया चौबीस is equal to zero, twenty four को राइट में ले जाओ, k square is equal to twenty four, आ, ये कैंसिल हो गया, के ट्वेंटी फोर को लिखोगे चार गुणा छः यानी कि plus minus two root six हमारी के की वैल्यू आ जाएगी। ये था भाई आपका कंप्लीट सेक्शन बी और अब सॉल्व करेंगे हम सेक्शन सी। ठीक है, सेक्शन सी का पहला ही क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सिद्ध कीजिए वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या, prove that root five is irrational. तो मेरा सैंपल पेपर अगर आपने देखा हो तो मैंने वहाँ पर रूट थ्री दे रखा था, तो बिल्कुल इसी तरह का क्वेश्चन है, बहुत जल्दी से करेंगे। कुछ चीज़ें मैं अब आपको वर्बल बताऊंगी।
माना वर्गमूल पाँच अपरिमेय नहीं है, अपरिमेय नहीं है तो परिमेय है, यानी कि एक रैशनल नंबर है जिसे हम पी बाई क्यू की या ए बाई बी की फॉर्म में राइट कर सकते हैं, जिसमें हमारा बी नॉन जीरो है, ए और बी को प्राइम इंटीजर्स हैं, यानी कि ए और बी सह अभाज्य संख्या हैं, यानी कि उनका साझा गुणनखंड एक है। अब दोनों तरफ कर देना था आपने वर्ग, तो ये हो गया A square by B square, वर्ग से अंडर रूट कट के पाँच बच जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो पाँच बी स्क्वायर बराबर है ए स्क्वायर, बी स्क्वायर बराबर हो जाएगा ए स्क्वायर बाय फाइव। इस एक्सप्रेशन से क्या पता लग रहा है कि जो ये ए स्क्वायर है ये पाँच से पूरा पूरा भाग हो रहा है, तभी तो इसकी राइट में बी का स्क्वायर आ रहा है। तो हम यहाँ लिखेंगे कि ए स्क्वायर पाँच से पूरा पूरा भाग होता है, A square is divisible by five. और ये हमारे पास एक थ्योरम थी कि अगर कोई प्राइम नंबर पी किसी इंटीजर के स्क्वायर को डिवाइड करता है तो वो उस इंटीजर को भी डिवाइड करेगा। तो पाँच एक प्राइम नंबर है जो ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, तो पाँच जो है वो ए को भी डिवाइड करेगा। तो हम लिख देंगे कि ए भी पाँच से पूरा पूरा भाग होता है। जब ए पाँच से पूरा भाग होता है तो मैं लिख सकती हूँ ए बराबर है फाइव एम, यानी कि पाँच का मल्टीपल। इस वैल्यू को तुम यहाँ पुट कर दो, ठीक है, तो बी स्क्वायर बराबर है पाँच एम का स्क्वायर बटे पाँच, ठीक है। पार्ट्स में मैं थोड़ा इसको करा रही हूँ, तो ये हो जाएगा B square is equal to twenty five M square by five, पाँच पाँच पच्चीस, बी स्क्वायर बराबर है पाँच एम स्क्वायर आ गया, ठीक है। इस पाँच को इसके नीचे ले आओ तो B square by five is equal to M square, यानी कि क्या आ गया, बी स्क्वायर भी पाँच से डिवाइड हो गया, भाई बी स्क्वायर भी पाँच से पूरा पूरा डिवाइड हो गया। तो हम यहाँ लिख देंगे बी स्क्वायर भी पाँच से पूरा पूरा भाग होता है, तो बी भी पाँच से पूरा पूरा भाग होता है। शॉर्ट में करा रही हूँ मैं क्योंकि मैंने सैम्पल पेपर में भी कराया इस क्वेश्चन को। अब बी पाँच से पूरा पूरा भाग हो रहा है, ध्यान देना, बी पाँच से भाग हो रहा है, ए भी पाँच से पूरा पूरा भाग हो रहा है, इसका मतलब कॉन्ट्राडिक्शन आ गई क्या भाई। ए इन दोनों को अगर मैं मिलाऊं जो मैंने ब्लू कलर में लिखा है, तो यहाँ क्या आ गया कि ए व बी का साझा गुणनखंड, the common factor of A and B is five, A and B का साझा गुणनखंड पाँच है, विच इज ए कॉन्ट्राडिक्शन, यानी कि ये बात गलत हो गई कि ए और बी सहअभाज्य हैं, गलत हो गई। इसका मतलब हमारी पोजीशन रॉन्ग है, और हमारी पोजीशन क्या थी कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या, जो कि अपरिमेय संख्या नहीं है, जो कि गलत है, इसका मतलब वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को करेंगे।
आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पर। क्वेश्चन नंबर 16 क्या कहता है, 5 वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से 3 गुनी हो जाएगी। 5 वर्ष पूर्व जैकब की आयु पुत्र की आयु की 7 गुनी थी, उनकी वर्तमान आयु क्या है? 5 इयर्स हेंस, आज से 5 साल बाद, the age of Jacob will be 3 times of his son. और 5 साल पहले, अ, सन की एज का 7 टाइम्स थी, उनकी प्रेजेंट एज क्या है? तो सबसे पहले आप लिखोगे माना जैकब की वर्तमान आयु, माना जैकब की वर्तमान आयु एक्स वर्ष और पुत्र की वर्तमान आयु वाई वर्ष। अब दो बातें चल रही हैं, 5 साल पहले और 5 साल बाद। तो 5 साल बाद, मैं फिर कह रही हूँ, मैं थोड़ा शॉर्ट में कराऊंगी, जैकब की आयु 5 साल के बाद किसी की एज निकालोगे तो वो 5 वर्ष बड़ा हो जाएगा। पुत्र की आयु 5 साल बाद कितनी हो जाएगी, वाई प्लस फाइव। अच्छा, साथ में हम ये भी ले, ले लेते हैं फाइव वर्ष, फाइव ईयर्स एगो, 5 वर्ष पहले, दोनों मीडियम में कराओ ना थोड़ी दिक्कत आ जाती है। जैकब की आयु एक्स माइनस फाइव और पुत्र की आयु हो गई वाई माइनस फाइव। अब आप कंडीशंस को ध्यान से पढ़ें और इक्वेशंस बनाएं। ये कहता है कि 5 साल बाद जैकब जो है वो अपने बेटे से 3 गुना था। Jacob is 3 times of son. कब? 5 साल बाद। तो 5 साल बाद जैकब की आयु थी एक्स जमा 5 और वो 3 टाइम्स था किसका, वाई जमा 5 का। सोल्व कर दो, x plus five is equal to three y plus fifteen, y को तो इधर ले आओ तो एक्स माइनस थ्री वाई और 5 को उधर ले जाओ, 15 में से माइनस हो जाएगा। ये आ गई पहली इक्वेशन। दूसरी कंडीशन में वो क्या कह रहा है कि 5 साल पहले जैकब की आयु पुत्र से 7 गुना थी। सेकंड कंडीशन, जैकब जो है वो 7 टाइम्स था सन से, ठीक है। तो 5 साल पहले एज थी एक्स माइनस फाइव और seven into y minus five. Solve कर लो, seven y minus thirty five, seven y को इधर ले आओ और माइनस का 5 उधर ले जाओगे तो ये बनेगा minus thirty five plus five. अब मैं इसको इधर कर लूँ क्वेश्चन को, तो ये बन गया x minus seven y is equal to minus thirty. ये बन गई इक्वेशन नंबर 2। दोनों इक्वेशंस को सॉल्व कर दो। X minus three y is equal to ten, x minus seven y is equal to minus thirty five. दोनों इक्वेशंस को घटा दो आपस में, ठीक है। घटाने पर क्लियर है, थोड़ा सा साफ लिख दूं मैं यहाँ। On subtracting ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस प्लस और प्लस, एक्स से एक्स कट गया, सात में से तीन गए चार, पैंतीस में से दस गए पच्चीस, पैंतीस नहीं है भैया ये यहाँ पर, ये बेटा तीस है ना, तो ये यहाँ पे थर्टी आएगा, तो ये आ गया यहाँ पर माइनस थर्टी, तो थर्टी प्लस टेन कितना हो जाएगा अपना यहाँ पर फोर्टी आ जाएगा। समझ में आ गई मेरी बात? पर यहाँ माइनस थर्टी था ना, मैंने थर्टी फाइव लिख दिया था, तो y की वैल्यू आ गई टेन। Y की वैल्यू को फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दो, x minus three into ten is equal to ten, x minus thirty is equal to ten, thirty को राइट साइड में ले जाओ जुड़ जाएगा, तो x की वैल्यू आ गई फोर्टी। तो भैया जो जैकब की एज थी वो है जैकब चालीस साल का, और जैकब का जो बेटा है, जो पुत्र है, वो फिलहाल है दस साल का। आप इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, मैंने भी सैम्पल पेपर में डाला हुआ था, बस इसका एक पार्ट नहीं दिया था, मैंने बादशाह डाल दिया था बेगम की जगह, और ये पार्ट मैंने नहीं दिया था क्योंकि मैंने ये क्वेश्चन दो नंबर में दिया था। बावन पत्तों की अच्छी तरह से फेंटी हुई गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है, लाल रंग की बेगम, वर्बल करवाऊंगी मैं, there are total fifty two cards, लाल रंग की कितनी बेगम होती हैं? दो। तो पहले पार्ट में जब आप लाल रंग की बेगम की प्रायिकता निकालोगे तो दो बटे बावन, एक बटा छब्बीस आ जाना था आपका आंसर। आपको प्रॉपर Solution देखना, सैम्पल पेपर में से देख लेना। फेस कार्ड मैंने आपको बता दिया था कितने होते हैं, बारह, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ सेकंड इवेंट यानी फेस कार्ड हो जाएगी बारह बटे बावन, फोर थ्री जा चार एकम चार, तेरह चौके बावन, ठीक है। पान की दुग्गी, पान के तेरह पत्ते होते और एक ही दुग्गी होती है, तो तीसरा इवेंट को अगर मैं ई वन नाम दे दूं, पान की दुग्गी की प्रायिकता, तो वो हो जाएगी एक बटे बावन। भाई लाल रंग की दो बेगम होती है तो two by fifty two, face card बारह होते तो बारह बटे बावन, पान की दुग्गी एक ही होती है तो एक बटे बावन। अब हम चलते हैं section D, long question answer, पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन है, दो दो चॉइस आपको दे रखी है, तो चार क्वेश्चंस मैं आपको करवाऊंगी। क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं आपको सैम्पल पेपर याद आ जाना चाहिए क्योंकि बिल्कुल इससे मिलता जुलता क्वेश्चन मैंने आपको दिया था, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, Final Exams में भी पूछे जाते हैं। हाँ, बट एक बात मैं यहाँ बता दूँ कि इसकी जो स्टेटमेंट है वो रॉन्ग है। ये जो लाइन है ना पहली, यहाँ पर बिल्कुल गलत है। इंग्लिश मीडियम में देखो, a train travels 360 kilometre at a uniform speed, तो ये इसकी आ, आ, जो वो है डिस्टेंस है, ये की दूरी तय करती है, एक ट्रेन 360 किलोमीटर की दूरी तय करती है। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको लिख दूँ दूरी, यानी कि जो डिस्टेंस है वो 360 किलोमीटर है। यदि उसकी चाल पाँच किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दी जाए तो वो एक घंटे में यात्रा एक घंटा कम लगाएगी, तो रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करो। If speed has been five kilometre per hour more it would taken one hour less. भाई अगर हमारी स्पीड बढ़ जाती है तो हम कहीं जल्दी तो पहुंचेंगे ना। Find the speed of train.
तो माना ट्रेन की गति, माना रेलगाड़ी की गति मैंने ले ली एक्स किलोमीटर पर आवर, तो टाइम कितना लगेगा, डिस्टेंस बाय स्पीड यानी 360 बाई एक्स, इसको टी वन कह दो। अब रेलगाड़ी की चाल बदल गई है, न्यू स्पीड, रेलगाड़ी की नई चाल, जो चाल पहले एक्स किलोमीटर थी वो पाँच किलोमीटर बढ़ा दी गई है, तो वो हो जाएगी x plus five kilometre per hour, distance उतनी ही है, तो नया टाइम जो लगेगा वो होगा डिस्टेंस बाय स्पीड यानी कि three sixty by x plus five. अब उसको एक घंटा कम लग रहा है, क्वेश्चन को अब समझना, जब हमारी स्पीड एक्स थी तो ये टाइम लग रहा था, जब स्पीड बढ़ गई तो ये टाइम लग रहा है, तो ये टाइम कम है, कितना, एक घंटा, यानी कि according to question T one minus T two एक है, पहले ज़्यादा टाइम लग रहा था अब कम लग रहा है, तो टी वन की जगह आप लिख दो थ्री सिक्सटी बाई एक्स, इसकी जगह लिख दो three sixty by x plus five is equal to one. LCM ले लो, एलसीएम लोगे तो x into x plus five, x से एक्स कट गया, थ्री सिक्सटी के ब्रैकेट में एक्स प्लस फाइव और एक्स प्लस फाइव से एक्स प्लस फाइव कट गया, तो ये हो गया three sixty x is equal to one. इसको इधर ले जाओ और ऊपर वाले की ब्रैकेट खोल दो, थ्री सिक्सटी को एक्स से मल्टीप्लाई करोगे थ्री सिक्सटी एक्स प्लस पाँच से करोगे पाँच छः के तीस, अठारह सौ माइनस तीन सौ साठ एक्स, और ये दोनों टर्म्स उधर जाएंगी तो एक्स इंटू एक्स प्लस पाँच, ये कैंसिल हो गया, अट्ठारह सौ बराबर है एक्स स्क्वेयर जमा पाँच एक्स, अठारह सौ के को भी उधर ले जाओ, ये बन गया एक्स स्क्वायर जमा पाँच एक्स घटा अठारह सौ बराबर है जीरो। ये आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, जिसे अब आप सोल्व करके ट्रेन की स्पीड फाइंड करेंगे। तो ये आ जाएगा x square plus five x minus eighteen hundred is equal to zero. मैं इसको सीधा डिस्क्रिमिनेंट से कर देती हूँ, minus b plus minus b square minus four a c का under root divided by two a. तो ए वन है बी माइनस फाइव और प्लस माइनस बी का स्क्वेयर, बी पाँच है तो ये हो गया पच्चीस माइनस चार, ए की जगह एक और सी की जगह माइनस का अठारह सौ, देख लो सारे का अंडर रूट ये ट्वेंटी फाइव है और डिवाइडेड बाय टू ए यानी दो, माइनस पाँच जमा घटा, ध्यान देना भाई, ये बनेगा पच्चीस जमा अठारह चौक बहत्तर सौ का अंडर रूट और डिवाइडेड बाय टू, ये बन जाएगा बहत्तर सौ पच्चीस और मेरे ख्याल से ये पिचासी का अंडर रूट होता है, माइनस पाँच जमा घटा, देखो मेरी बात सुनो, ये बनेगा सात हज़ार दो सौ पच्चीस बटे दो, ये पिचासी का अंडर रूट होगा।
इनकी एक ट्रिक होती है, देखो 85 का स्क्वायर करना है ना तो 8 को 9 से मल्टीप्लाई कर दो, 72 और 5 को 5 से कर दो 25, तो ये 85 का ही आएगा। आप करके भी देख लेना इसको। तो अब हम x की वैल्यू यहाँ निकालेंगे तो एक वैल्यू तो नेगेटिव आएगी, minus five minus eighty five by two, जिसे हम कैंसिल कर देंगे क्योंकि x rail की स्पीड है और ट्रेन की स्पीड कभी भी नेगेटिव नहीं होती है। दूसरी वैल्यू आ जाएगी minus five plus eighty five by two, eighty five में से फाइव गया एट्टी बाई टू, यानी फोर्टी किलोमीटर पर आवर हमारी ट्रेन की स्पीड आ जाएगी जो हमसे पूछी गई थी। ये पूरा क्वेश्चन मैंने एक फ्रेम में कर दिया है। इसी की एक इंटरनल चॉइस दे रखी है, अब उसको देखते हैं। और ये है इंटरनल चॉइस, दो वर्गों के क्षेत्रफल का योग चार सौ अड़सठ मीटर स्क्वायर है। The sum of areas of two squares is this. यदि उनके परिमापों का अंतर 24 है तो दोनों की भुजाएं ज्ञात करो। वर्ग की माना एक वर्ग की भुजा x है, दूसरे की y है, लिख लेना आप ये सारी बातें। उनके क्षेत्रफल, पहले वर्ग का जो क्षेत्रफल है वो हो जाएगा एक्स स्क्वायर, दूसरे का क्षेत्रफल हो जाएगा वाई स्क्वायर। तो ये क्या कह रहा है कि x square minus y square four sixty eight है। अब उनके परिमापों का अंतर 24 है, दोनों का परिमाप निकाल लो यानी पेरीमीटर। पहले का पेरीमीटर फोर एक्स हो जाएगा, दूसरे का perimeter four y. Four x और फोर वाई को माइनस करोगे तो चौबीस आ रहा है, चार से डिवाइड कर दो, एक्स माइनस वाई छः आ गया। क्लियर हो रहा है यहाँ से। अब इसको क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट करना है तो कैसे करेंगे, वाई की जगह एक्स को उधर ले जाओ, छः जमा वाई आ गया, या ऐसा कर लो वाई को उधर ले जाओ, एक ही बात है, एक्स को ले जाओ, छः जमा वाई आ गया। अब यहाँ पर एक्स की जगह आप रख दो छः जमा वाई का स्क्वायर और माइनस वाई का स्क्वायर बराबर है चार सौ अड़सठ। ठीक है, ये बन गया छत्तीस जमा वाई स्क्वायर जमा दो छिक्के बारह वाई माइनस वाई स्क्वायर बराबर है चार सौ अड़सठ। क्वाड्रेटिक बनाने की भी हमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कैंसिल हो गया, छत्तीस को उधर ले जाओ, ट्वेल्व वाई चार सौ अड़सठ घटा छत्तीस। ठीक है, ज़रूरी नहीं है क्वाड्रेटिक बनाए, हम ऐसे भी कर सकते हैं। तो बारह वाई आठ में से छः गए दो, छः में से तीन गए तीन, चार, तो वाई आ जाएगा चार सौ बत्तीस बटे बारह, बारह तीन छत्तीस, बारह छिक बहत्तर, वाई की वैल्यू छत्तीस आ जाएगी। उस वैल्यू को इसमें रख दो तो एक्स की वैल्यू छः जमा छत्तीस यानी बयालीस आ जाएगी। आप क्रॉस चेक कर लो ना, आप क्रॉस चेक कर लो, दोनों का परिमाप निकाल लो। पहले का परिमाप आएगा चार दूनी आठ, चार चौके सोलह, और दूसरे का आएगा एक सौ चवालीस, अंतर देख लो चौबीस आ रहा है। दोनों का क्षेत्रफल आप निकाल लेना, बयालीस के स्क्वायर में से छत्तीस का स्क्वायर घटा के देख लेना, चार सौ अड़सठ आएगा। तो ये था आपका बहुत सिंपल सा इंटरनल चॉइस वाला क्वेश्चन।
अब सॉल्व करते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 में भी दो क्वेश्चन आपको दिए गए हैं विद इंटरनल चॉइस। तो ये वाला क्वेश्चन तो मैंने सैम्पल पेपर में करा दिया था, सेम क्वेश्चन मैंने दिया था कि नीचे दिए हुए बंटन का माध्यक अगर 28.5 है तो एक्स और वाई का मान ज्ञात करो। फिर भी मैं जल्दी से बता देती हूँ, माध्य के लिए क्या करेंगे, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी बनाएंगे, पाँच पाँच में अगली बारंबारता जोड़ दो, पाँच जमा एक्स, उसमें अगली बारंबारता जोड़ दो, पच्चीस जमा एक्स, पच्चीस जमा एक्स में पंद्रह जोड़ा था, थोड़ा और बड़ा कर देती हूँ मैं इसको आपके लिए, ये देखो, हाँ तो ये आ जाएगा चालीस जमा एक्स, उसमें वाई जोड़ोगे तो ये बनेगा चालीस जमा एक्स जमा वाई, और उसमें पाँच जोड़ोगे तो पैंतालीस जमा एक्स जमा वाई। जो अंतिम बारंबारता होती है वो इनके जोड़ के बराबर होती है, तो साठ आ जाएगा। पैंतालीस जमा एक्स जमा वाई बराबर है साठ और एक्स जमा वाई बराबर है पंद्रह। हमारा क्वेश्चन का आंसर आठ और सात आ रहा था। अब दूसरी बात मैंने बताई थी कि माध्यक दे रखा है अट्ठाईस पॉइंट पाँच, तो हमें क्लियर कट पता लग रहा है कि ये मेरा माध्यक वर्ग है, तो इसके सामने वाली बारंबारता का तो एफ लेना था, और इसके बिल्कुल सामने से जो ऊपर वाली बारंबारता है पाँच जमा एक्स, इसको एज ए सी एफ लेना था। जो ये बारह माध्यक वर्ग होता है इसकी जो सबसे लोअर वैल्यू होती है एल की जगह ट्वेंटी लेना था, एन की जगह साठ। तो अब माध्यक का फॉर्मूला आपने यूज करना था यहाँ पर, माध्यक बराबर है L plus N by two minus C F by F, और पूरी टर्म को एच से मल्टीप्लाई कर दो। ये था ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव, एल की जगह मैंने बता दिया इधर लेफ्ट में बीस, एन बाई टू, एन साठ है तो एन बाई टू हो गया तीस, सी एफ मैंने बताया था पाँच जमा एक्स, क्योंकि बाहर माइनस है तो माइनस पाँच माइनस एक्स, एफ की जगह बीस आ गया, और एच का मतलब इस वर्ग अंतराल का अंतर जो कि दस है, बीस को उधर ले जाके साढ़े अट्ठाईस में से घटा देना, साढ़े आठ आएगा, दस से ये बीस कट जाएगा, ये जो टर्म बचेगी ये बचेगी पच्चीस माइनस एक्स बटे दो, साढ़े आठ को दो को उधर ले जाकर साढ़े आठ से मल्टीप्लाई करो सत्रह बराबर है पच्चीस माइनस एक्स, एक्स को लेफ्ट में लाओ, पच्चीस में सत्रह गए आठ, और दोनों का जोड़ क्योंकि पंद्रह है तो वाई की वैल्यू सात आ जाएगी। ये क्वेश्चन इतना जल्दी में क्यों कराया, क्योंकि सेम क्वेश्चन मैं सैम्पल पेपर में आपको दे चुकी हूँ, सॉल्व करवा चुकी हूँ। और अब देखते हैं इसकी इंटरनल चॉइस जो कि माध्य है। निम्नलिखित बंटन एक मोहल्ले के बच्चों के दैनिक जेब खर्च को दर्शाता है। माध्य जेब खर्च अट्ठारह है, यानी मीन, यानी जो माध्य की वैल्यू है अगर वो अट्ठारह है तो एफ का मान ज्ञात करो। यानी यहाँ पर आपको एक बारंबारता एफ नहीं दे रखी, वो आपने निकालनी है माध्य की मदद से। तो जब भी आपको ऐसे वर्ग अंतराल दे रखा है तो पहले आपने उनका निकालना होता है मध्य बिंदु, जो कि मैं यहीं निकाल देती हूँ।
जिसको हम बोलते हैं एक्स आई, वर्ग चिन्ह, क्लास मार्क। तो ग्यारह और तेरह को जोड़ोगे चौबीस, चौबीस का आधा बारह, आगे आएगा चौदह, क्योंकि तेरह और पंद्रह के बीच में चौदह, सोलह, अट्ठारह, ट्वेंटी, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी फोर। फिर हम बना लेंगे बच्चे, डायरेक्ट मेथड से करेंगे। F I X I, F I कहाँ है, ये जो फ्रीक्वेंसी है इसको एफ आई बोलते हैं, ठीक है। अब इन दोनों को करो मल्टीप्लाई, इन दोनों को, तो ये हो जाएगा चौरासी, चौदह छिक चौरासी, सिक्सटी नाइन जा वन फोर्टी फोर, अठारह तीन चौवन, अठारह तीन चौवन, अठारह अठारह पाँच तेईस, दो सौ चौंतीस, ये आ जाएगा बीस एफ, बाईस पंजे एक सौ दस और चौबीस चौकू छियानवे। माध्य याद कर लेना अट्ठारह है, इसको अब मैं थोड़ा ऊपर कर रही हूँ। अब हम पहले लेंगे सिग्मा एफ आई यानी आंकड़ों का जोड़, यानी इन सबको जोड़ेंगे, लेकिन इन सब में जो एफ है उसको थोड़ी देर के लिए भूल जाओ। तो सात और छः तेरह और नौ बाईस, बाईस और तेरह पैंतीस और पाँच चालीस और चार चवालीस, और अब उसमें एफ जोड़ दो क्योंकि चर में अचर नहीं जुड़ता, कांस्टेंट में वेरिएबल नहीं जुड़ता। ये आ गया सिग्मा एफ आई। अब ले लो sigma F I X I. अब इनको भी जब आप जोड़ोगे तो ये वाली टर्म को छोड़ दो पहले, तो ये हो गया चार और चार आठ और चार बारह और चार सोलह, सोलह और छः चार और चार आठ चार बारह और चार सोलह और छः बाईस, दो नौ और दो ग्यारह और एक बारह और तीन पंद्रह और चार उन्नीस और आठ सत्ताईस और आठ पैंतीस, दो पैंतीस पाँच तो तीन आया, तीन और एक चार और दो छः और एक सात, सात सौ बावन। और अब ये जोड़ दो इसमें जमा बीस एफ, क्योंकि वेरिएबल अलग कांस्टेंट अलग। अब हमें ये पता है कि माध्य का फॉर्मूला होता है sigma F I X I बटे सिग्मा एफ आई। इसको अब हम यूज करेंगे। फिर देख लो माध्य अठारह है और sigma F I X I आपके सामने है, तो हम करेंगे माध्य की जगह अट्ठारह, sigma F I X I की जगह सात सौ बावन जमा बीस एफ और सिग्मा एफ आई की जगह चवालीस जमा एफ। इसको सॉल्व कर दो तो एफ की वैल्यू आ जाएगी, वही हमने फाइंड करना था। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, अट्ठारह के ब्रैकेट में फोर्टी फोर प्लस एफ बराबर है सात सौ बावन जमा बीस एफ, अठारह चौके बहत्तर, अठारह चौके बहत्तर और सात उनासी जमा अट्ठारह एफ, अठारह को दोनों से करेंगे और सात सौ बावन जमा बीस एफ, सात सौ बावन को लेफ्ट में ले आओ। कोशिश किया करो कि पॉजिटिव रखो, बड़ी टर्म एक तरफ है इधर है तो मैं इसलिए सात सौ बावन को इधर ले आई और अट्ठारह एफ को उधर ले जाकर माइनस कर दो।
तो ये हो गया बच्चे नौ में से पाँच गया चार, बीस में से अठारह गए दो एफ, दोनों तरफ दो से डिवाइड कर दो तो ये आ जाएगा फोर्टी, और एफ की नहीं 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 फोर्टी नहीं ट्वेंटी, एफ चालीस को दो से भाग करोगे तो एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी आ जाएगी। तो ये आपकी लुप्त बारंबारता थी, मिसिंग फ्रीक्वेंसी थी। और अब सॉल्व करते हैं बेटा इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन, सेक्शन ई के स्टडी क्वेश्चन है, और इस की जो स्टेटमेंट है उसमें काफ़ी मिस्टेक्स हैं, बहुत सब कुछ मिसप्रिंट है इसके अंदर, तो मैं अभी आपको बताऊंगी। जल्दी से स्टेटमेंट पढ़ दूं। अमित एक घर खरीदने की योजना बना रहा है, लेआउट यानी नक्शा दिया गया है। डिजाइन और माप इस प्रकार है कि दो शयन कक्ष, कक्ष और रसोई घर का क्षेत्रफल पिचानवे वर्ग मीटर है। Amit is planning to buy a house और उसका मैप दे रखा है, बेडरूम वन, बेडरूम टू और किचन मिलकर 95 स्क्वायर मीटर बनते हैं। अब ये पूछ क्या रहा है भाई साहब, देखो जरा इसका क्वेश्चन कि इससे दो चर वाला रैखिक समीकरण बनाओ, लेकिन दे कुछ भी नहीं रखा। ये क्वेश्चन सीबीएसई में कई बार आ चुका है, सीबीएसई के सैम्पल पेपर्स में भी अवेलेबल है, आ, आप इसको गूगल भी करके देख सकते हो। तो इसकी जो एग्जैक्ट स्टेटमेंट है, जो मिसिंग है, ये जो ब्लैक बाउंड्री है ना, यहाँ पर आपका काफ़ी चीज़ें आनी थी जो कि मिसप्रिंट मैं कहूँगी हो रही हैं। तो ये आपका एक्स है, ये डायमेंशन आपकी टू है, ये डायमेंशन आपकी वाई है। ध्यान दीजिएगा क्योंकि जब हमें लेंथ ब्रेड्थ कुछ नहीं पता हम कितना सपोज करेंगे, बहुत ज़्यादा सपोज करने के लिए तो हमें कई सारे वेरिएबल्स चाहिएंगे। और ये विड्थ फिर से आपकी टू है, और ये विड्थ फिर से आपकी पाँच है, और ये जो पूरी की पूरी विड्थ है ये आपकी फिफ्टीन मीटर है। ये सारा आपका मिसिंग है इस स्टेटमेंट में से। मुझे नहीं पता आपके टीचर ने आपको ये क्वेश्चन के दौरान ठीक करवाया या नहीं करवाया, ठीक है। तो देखते हैं अब इस पर बेस्ड क्वेश्चंस के हम आंसर देखते हैं। पहला है, इस स्थिति से दो चर वाले रैखिक समीकरणों का युग्म बनाइए। देखो अब मेरी बात सुनो, बड़े ध्यान से समझना। अगर हम इस की बात करें तो ये लेंथ है, और ये लेंथ हमारी कैसे निकल रही है, अरे पेन चूज कर लूँ मैं, ये लेंथ निकलेगी x plus two plus y, लेकिन अगर मैं यहाँ देखती हूँ तो ये भी लेंथ है फिफ्टीन मीटर। तो ये जो है भाई रेक्टेंगल की जो लेंथ है वो इक्वल है, तो ये वाली लेंथ, सुन रहे हो मेरी बात भाई, ये वाली लेंथ और ये वाली लेंथ इक्वल होनी चाहिए, तो दोनों को इक्वल कर दो, तो x plus two plus y is equal to fifteen, two को उस तरफ ले जाओ, पंद्रह में से माइनस हो जाएगा, तेरह आ जाएगा। तो ये तो आपकी बन गई पहली लीनियर इक्वेशन, ठीक है। अब हम दूसरी लीनियर इक्वेशन देखते हैं। दूसरी लीनियर इक्वेशन के लिए भी दूसरी कंडीशन को पढ़ लो। उसने क्या बोला, दोनों बेडरूम और किचन का एरिया 95 है। सुन रहे हो मेरी बात को भाई, bedroom number one plus bedroom number two plus kitchen, तीनों का एरिया 95 है। बेडरूम नंबर वन पे आ जाओ, ये है बेडरूम नंबर वन, इसकी लेंथ एक्स है, ब्रेड्थ पाँच है, तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, यानी पाँच एक्स आ जाएगा। और बेडरूम नंबर दो भी बिल्कुल सेम है, देख लो ये पाँच है, कलर दूसरा ले लूँ मैं, ये पाँच है और ये उतना ही एक्स है, तो उसका एरिया भी पाँच एक्स आ जाएगा। किचन को देखो, किचन की जो लेंथ है वो वाई है और ब्रेड्थ ये है यानी पाँच है, तो ये आ जाएगा five y is equal to ninety five. समझ में आ गई मेरी बात? ये बन गया ten x plus five y is equal to ninety five, पाँच से डिवाइड कर दो तो दो एक्स जमा वाई बराबर है उन्नीस। ये आपकी दूसरी लीनियर इक्वेशन बन जाएगी और ये आपके फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है। आप चाहते तो वहाँ ये सारा सॉल्यूशन आपको करने की ज़रूरत नहीं थी पेपर में, आप केवल ये आंसर भी लिख सकते थे। ठीक है, समझ में आ गई बात, क्लियर हो गया। अब देखो, अब ये कह रहा है कि लेआउट, दूसरा क्वेश्चन की बाहरी सीमा की लंबाई ज्ञात करो। बाहरी सीमा तो वर्बल है, देखो मेरी बात सुनो, ये पंद्रह है और पाँच और पाँच दस और दो बारह है। सुनना, लंबाई पंद्रह है, इसको मैं थोड़ा छोटा कर लूँ, मैं इसी में समझाना चाह रही हूँ एक ही फ्रेम में पूरे क्वेश्चन को। ये हो गया फर्स्ट पार्ट, हो गया। अब आ जाओ भैया सेकंड पार्ट पे। ये आपकी रेक्टेंगुलर प्लाट है, ये पंद्रह है और इन तीनों को जब तुम जोड़ोगे तो पाँच और पाँच दस और दो बारह आ रहा है। तो भारी भारी माप का मतलब उसका पेरीमीटर, तो पेरीमीटर क्या होता है, दो ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेड्थ, यानी दो ब्रैकेट में पंद्रह जमा बारह सत्ताईस दूनी चौवन मीटर, फिफ्टी फोर मीटर है ये। इसको थोड़ा दोबारा से मैं यहाँ लिख देती हूँ। This is the answer of second part. Third पे आ जाओ। आ, ये कह रहा है लेआउट में प्रत्येक शयन कक्ष और रसोई का क्षेत्रफल ज्ञात करो। अब मेन ज़रूरत है हमें एक्स और वाई को फाइंड करने की। अगर एक्स और वाई की वैल्यू आ जाएगी तो पूरे क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। तो एक्स और वाई निकालने के लिए यहाँ सोल्व कर दो। Two x plus y nineteen है भैया, एक्स प्लस वाई अपना थर्टीन है, माइनस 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 कैंसिल हो गया, एक्स की वैल्यू छः आ गई। एक्स की वैल्यू छः आ गई तो एक्स जमा वाई तेरह है, इसमें पुट कर दो, छः जमा वाई बराबर है तेरह, वाई की वैल्यू सात आ गई। इसको नोट कर लो, एक्स की वैल्यू छः आ गई और वाई की वैल्यू सात आ गई। अब सुनो, पार्ट नंबर तीन क्या कहता है कि प्रत्येक शयन कक्ष एक बेडरूम का एरिया, तो बेडरूम का एरिया ये रहा पाँच एक्स, मैं करा रही हूँ तीसरा पार्ट, तो बेडरूम नंबर वन का एरिया कितना था, पाँच एक्स था, एक्स की वैल्यू छः आ रही है तो पाँच गुणा छः यानी थर्टी मीटर स्क्वायर आ जाएगा। और किचन का एरिया किचन का एरिया ये था पाँच वाई, ये देख लो ना, वाई और पाँच, ये किचन बन रही है हमारी। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है बात? तो किचन का एरिया हो गया पाँच वाई, यानी कि पाँच गुणा सात, यानी कि thirty five metre square. Fourth part पे आ जाओ। लेआउट में लिविंग रूम का क्षेत्रफल ज्ञात करें। लिविंग रूम देख लो अब आप, लिविंग रूम कैसे बनेगा, थोड़ा सा ध्यान देंगे, थोड़ा सा मैं आपको समझा दूं कि दो क्षेत्रफल जुड़ेंगे लिविंग रूम में, ध्यान से देखना। लिविंग रूम ये सारा है बेटा, दिख गया, दिख गया लिविंग रूम। अब इसमें एक तो ये रेक्टेंगल बनेगा, ये, ये, ये और ये। अब इस रेक्टेंगल में बहुत ध्यान से देखना कि ये पूरी लंबाई पंद्रह है और x की वैल्यू छः आ रही है। अभी आपके सामने x की वैल्यू छः आई है, ठीक है। थोड़ा सा मैं यहाँ साफ कर दूँ इसको और दोबारा से आपको बताती हूँ कि ये क्या कह रहा है कि यहाँ से यहाँ तक की लंबाई, आप ऐसा करो मेरी बात सुनो, बहुत आसान हो जाएगा। ये पूरी लंबाई पंद्रह है और ये पूरी चौड़ाई कितनी है, सात। सुनो ध्यान से, तो पंद्रह साते एक सौ पाँच, ये पूरा रेड एरिया आपका आ जाएगा। हो गया। अगर इसमें से मैं इस फर्स्ट सेकंड बेडरूम का एरिया माइनस कर दूं तो मेरा लिविंग रूम बच जाएगा। आ गया लिविंग रूम का एरिया। समझ में आई मेरी बात, मैंने क्या किया? क्योंकि दूसरा तरीका जो मैं बताने जा रही थी वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, आपको थोड़ी मुश्किल होगी, दो रेक्टेंगल ऐड करने पड़ेंगे। उसकी बजाय आप क्या करो कि पंद्रह और ये सात है, क्योंकि पाँच और दो सात, तो पंद्रह सात एक सौ पाँच में से बेडरूम नंबर वन का एरिया तीस है, उसको माइनस कर दो, पाँच और दस में से तीन गए सात, तो लिविंग रूम का एरिया सेवेंटी फाइव मीटर स्क्वायर आ जाएगा। ये आपका फोर्थ पार्ट है। और फिफ्थ पार्ट को अब देखते हैं हम ध्यान से। पचास रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से रसोई में टाइल बिछाने का खर्चा ज्ञात करो। रसोई का क्षेत्रफल हमें पता है, ये रहा। किचन का एरिया थर्टी फाइव स्क्वायर मीटर है और जो टाइल लगानी है वो पचास रुपये के हिसाब से लगानी है, तो टाइलों का खर्चा, टाइल लगाने का खर्चा कितना आ जाएगा, पैंतीस गुणा पचास, जीरो पाँच पंजे पच्चीस, पाँच ते पंद्रह और दो सत्रह सौ पचास रुपये। तो ये था आपका केस स्टडी क्वेश्चन। मैं होप करती हूँ कि आपको ये समझ आया होगा। कोई डाउट, कोई क्वेरी अभी भी रह गई हो तो telegram पे मुझसे शेयर करें। मेरा सैम्पल पेपर मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। तो आगे भी इसी तरह हेल्प पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर करें। Thank you.